अच्छे खबरों में आगे बढ़ते और बात करते हैं उत्तरपरदेश की क्योंकि उत्तरपरदेश में हम लगातार देख रहे हैं कि अवैत निर्भान की खिलाफ योगी सरकार लगातार एक्शन मोड बे नज़रा रहे हैं खबर सामने आई है बनारेश से जहाँ पर दो होटलों पर बड़ी कारवाई की गई यह कारवाई की गई और आके क्या कारवाई की गई है आपको इस रिपोर्ट के जरिये बताते हैं लाल इमारत पर चलता पीला पंजा भारी पुलिस फोर्स और मौके पर मौझूद विकास प्राधिकरण की अधिकारी यह तस्पीरे हैं वारा नसी की जहां अवैद बने दो होटलों पर बुल्डोजर आक्शन देखने को मिला दोनों ही होटेल ग्रीन वेल्ट में बने थे जिनको अब वीडिये की आदेश में धुस्त किया जा रहा है दरसल शनिवार को बनारस कोटियर होटेल रिवर पैलेस पर कारवाई के लिए वीडिये की अधिकारी बुद्ध विहार कॉलनी पहुंचे जहां पुलिस ने पहले होटेल खाली कराया और फिर बुल्डोजर का आक्शन शुरू हुआ दोनों होटेल पाँच मंजिला हैं जिसमें कुल 90 कमरे हैं जानकारी देते हुए वीडिये के उपा देक्श पुलकित गर्ग ने बताया कि दोनों होटेल वरुना नदी के 50 मीटर के दायरे में हैं होटेल मालिकों ने कई प्लॉट मिला कर दो होटेल बना लिए वीडिये से इसके लिए कोई मंजूरी नहीं ली गई जब धोस्तिकरन का आदेश जारी हुआ तो होटेल मालिकों ने कमिशनर के पास अफील की फिर मामला प्रिशासन और कोट में गया कोट ने कहा कि प्रिशासन पैसला करेगा इसके राद प्रिशासन ने मामले को खारिच कर दिया बाद में 2017-2018 में भी होटेल मालिकों ने धुस्तिकरन की कारवाई को रोका तो होटेल मालिकों के खलाप वेफाया दज़ की गई पिछले हफते भी होटेल खाली करने का नोटिस दिया लेकिन इन्होंने नहीं माना को नोटिस दे रहे हैं कि आप अपना एक खाली कर दीजे लेकिन इनके द्वारा फिर भी जो है कोई रूची नहीं ली गई किसी भी प्रकार की लेकिन होटेल मालिक अपने परिवार को आगे करके बचने की कोशिश करते रहे हैं बीरो रिपोर्ट रिपाब्लिक भारत और दिल्ली में जो हाथसा हुआ है उसे जुड़ी एक बड़ी ख़बर आपको बता दे दुर असल यहां कोचिंग का मालिक और कॉडिनेटर को गिरफतार कर लिया गया है दिल्ली के ओल्ड राधियन नगत में कोचिंग सेंटर के बेस्मेंट में पानी भरने से जहां पर लाइब्रेरी थी और नाले का पानी भरने से तीन शात्रों की मौत हुई है जिनमें दो शात्राएं और एक शात्र शामिल है जिसमें मालिक को गिरफतार कर लिया गया है साथी मालिक के साथ साथ कॉडिनेटर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है दिल्ली हाथ से कोचिंग में जो बड़ा हाथ सा हुआ है उससे जुड़ी बड़ी अर्वेट आपको बता रहे हैं राउक आईस कोचिंग का कॉडिनेचर अकई बहुत सफल है जबरदस्त है अब तो कई नीजी कंपनियां भी AI के माध्यम से है हैंडलूम उत्पाद और सस्टेनेबल फैशन को बढ़ावा दे रही है कोशा AI हैंडलूम इंडिया डी जंक नोवा टैक्स ब्रह्मपूत्राफ फैबल्स ऐसे कितने ही स्टार्ट अफ भी हैंडलूम उत्पादों को लोगप्रिय बनाने में जूटे हैं मुझे ये देखकर भी अच्छा लगा कि बहुत से लोग अपने यहां के ऐसे लोकल प्रोडक्स को पॉपलर बनाने में जूटे हैं आप भी अपने लोकल प्रोडक्स को हैस्टेक माई प्रोडक्ट माई प्राइड के नाम से सोचल मीडिया पर अप्लोड करें आपका ये छोटा सा प्रयास अन मैं खादी की बात भी करना चाहूंगा आप मैंसे ऐसे कई लोग होंगे जो पहले कभी खादी के उत्पादों का उप्योग नहीं करते थे लेकिन आज बड़े गर्व से खादी पहनते हैं मुझे बताते हुए भी आनन्द आ रहा है खादी ग्रामद्योग का कारोबार पहली बार डेड़ लाग करोड रुपिय के पार पहुँच गया है सोचिए डेड़ लाग करोड रुपिय और जानते हैं खादी की विक्री कितनी भड़ी है 400% खादी की हैंलुम की ये बढ़ती हुई विक्री बड़ी संख्या में रोजगार के नए आउसर भी बना रही है इस इंडस्ट्री से सबसे ज़्यादा महिलाएं जुड़ी है तो सबसे ज़्यादा फाइदा भी उनी को हो रहा है मेरा तो आपसे फिर एक आग्रह है आपके पास भाती भाती के वस्त्र होंगे और आपने अब तक खादी के वस्त्र नहीं खरीदे तो इस साल से शुरू कर ले अगस का महिना आही गया है ये आजादी मिलने का महिना है क्रांती का महिना है इससे बड़िया आउसर और क्या होगा खादी खरीदने के लिए मेरे पहरे देश्वाश्यों मन की बात में मैंने अक्सर आपसे ड्रक्स की चुनोती की चर्चा की है हर परिवार की ये चिंता होती है कि कहीं उनका बच्चा ड्रक्स की चपेट में ना आ जाए अब ऐसे लोगों की मदद के लिए सरकार ने एक विशेश केंद्र खोला है जिसका नाम है मानस ड्रक्स के खिलाब लड़ाई में ये बहुत बड़ा कदम है कुछ दिन पहले ही मानस की हल्प लाइन और पॉर्टल को लॉंच किया गया है सरकार ने एक टॉल फ्री नंबर वन नाइन थी थी जारी किया है इस पर कॉल करके कोई भी जरूरी सरहा ले सकता है या फिर रिहेबिलिटेशन से जुड़ी जानकारी ले सकता है अगर किसी के पास ड्रक्स से जुड़ी कोई दूसरी जानकारी भी है तो वो इसी नंबर पर कॉल करके नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के साथ साजा भी कर सकते हैं मानस के साथ साजा की गई हर जानकारी गोपनिय रखी जाती है भारत को ड्रक्स फ्री बनाने में जूटे सभी लोगों से, सभी परिवारों से, सभी संसाओं से मेरा आगरह है कि मानस हेल्प लाइन का भरपूर उप्योग करें मेरे प्यारे देश्वासियों, कल दुनिया भर में टाइगर डे मनाये जाएगा भारत में तो टाइगर्स, बाग, हमारी संस्कृति का अभिन्न हिस्सा रखा है हम सब बागों से जुड़े किस्से कहानिया सुनते हुए ही बड़े हुए है जंगल के आसपास के गाउं में तो हर किसी को पता होता है कि बाग के साथ तानमेल बिठा कर कैसे रहना है हमारे देश में ऐसे कई गाउं है जहां इंसान और बाग के बीच कभी टकराव की स्थिति नहीं आती लेकिन जहां ऐसी स्थिति आती है वहां भी बागों के सवरक्षन के लिए अभूत पुर्वप प्रयास हो रहे हैं जन भागीदारी का ऐसा ही एक प्रयास है कुलहाडी बंद पंचायत राजस्तान के रण थंबोर से शुरू हुआ कुलहाडी बंद पंचायत अभ्यान बहुत दिल्चस्प है स्थानिय समुदायों ने स्वयम इस बात की सपत ली है कि जंगल में कुलहाडी के साथ नहीं जाएंगे और पैड नहीं काटेंगे इस एक फैसले से यहां के जंगल एक बार फिर से हरे भरे हो रहे हैं और बागों के लिए बहतर वातावन तैयार हो रहा है साथियों महाराष्ट का ताडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व बागों के प्रमुक बसरों में से एक है यहां के स्थानिय समुदायों विशेशकर गौंड और माना जंजाती के हमारे भाई भेनों ने इको टुरिजम की और तेजी से कदम बढ़ाए हैं उन्होंने जंगल पर अपनी निर्भरता को कम किया है ताकि यहां बागों की गतिविध्या बढ़ सकें आपको आंधा प्रदेश में नल्ला मलाई की पाहिडियों पर रहने वाले चेंचू जंजाती के प्रयाजपी हरान करतेंगे उन्होंने ताइगर ट्रेकर्स के तौर पर जंगल में बन्नी जीवों के मुमेंट की हर जानकरी जमा की इसके साथ ही वे शेत्र में अवेज गतिविध्यों की निगरानी भी करते रहे हैं इसी तर उत्तर प्रदेश के पिलिभीत में चल रहा बाग मित्र कारकम भी बहुत चर्चा में है इसके तहट स्थानिये लोगों को बाग मित्र के रुप में काम करने की ट्रेनिंग दी जाती है ये बाग मित्र इस बात का पूरा ध्यान रखते हैं कि बागों और इंसानों के बीच टकराव के स्थिति ना बने देश के अलग-अलग हिस्सों में इस तरह के कई प्रयास जारी है मैंने यहां कुछी प्रयासों की चर्चा की है लेकिन मुझे खुशी है कि जन भागीदारी बागों के सवरक्षण में बहुत काम आ रही है ऐसे प्रयासों की वज़त से ही भारत में बागों की आबादी हर साल बढ़ रही है आपको ये जानकर खुशी और गर्व का अनुवा होगा कि दुनिया भर में जितने बाग है उनमें से 70% बाग हमारे देश में है सोचिए 70% बाग तभी तो हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों में कई टाइगर संचुरिय है साथियों बाग बढ़ने के साथ साथ